मैं मेरा मुझको की सीमा होती है बहुत बुरा हुआ चुनाव के दौर में भैंस, मंगल, सूत्र, मुझरा, तोटी तोर ले जाएगा, बिजली काट देगा चुनावी मन से कुछ, जमीन पे कुछ, ये बीमारी नहीं पालनी चाहिए वन नेशन वन फलाना, वन नेशन वन टिबकाना, वन नेशन वन चीलाना कहे को भीया, कहीं ऐसी स्थितिनी हो जाए कि वन नेशन वन ठेकेदार पाँच क्रोनी पुंजी पती तरक्की कर रहे हैं, उसको देश की तरक्की मान रहे हैं कहीं तुम्हारी कमीज से मुसलमान होने की बू तो नहीं आ रही वरना मारे जाओगे। कि तुम एक मुसलमान हो और तुम मरो के नहीं एक दिन मारे जाओगे। जितनी जितनी गालिया मुझको देनी हैं अपने भाशन में दे लीजिएगा। खुब दीचे गाली, आदी हो गए हम गाली सुनने के, सच शुबने लगता है। सबका शुक्रिया अदा करते हुए, मैं सबसे पहली चीज कहूँगा, कि महमहिम के अड्रेस को, अंग्रेजी में कहते हैं अभी भाषन, मैंने बीते वीकेंड पर काफी सर्च किया, कि अभी उपसर्ग लगाने के पीछे मनशा क्या होगी। तो जितने मुझे तत्व मिले, उससे ये लगा कि कोई बहुत बड़ी चीज होती है। मुझे स्मरण हुआ, लोकसभा में प्रफसर हिरेन मुखर जी थे, वो कहा करते थे, कि अभी भाषन, यानि प्रेसिडेंशियल एड्रेस, पक्च और बिपक्च को मिलके लिखना चाहिए। पक्च सिर्फ अगर लिखता है, या उस वक्त कह रहे थे, एरेन मुखर जी, तो कोशिस ये होती है कि दिस्टी हुनों को चश्मा पकड़ा दिया जाए। हमारी कोशिस वो नहीं होनी चाहिए, मैंने पिछली दफा भी कहा था, अब कब ये बदलाओ होगा, मैंने ही जानता, लेकिन इस मेंडेट को मैं सबसे पहले बोलूँगा, उसके बाद बिंदुवार कुछ चीजों पर पैरा दर पैरा, जो अभी भाषन के संदर्ब थे, श किसी ने कहा, अब की बार फलाना पार, चिलाना पार, हमने ये कहा, लेकिन मेंडेट दोनों के लिए एक बात कहता है, उधर मेंडेट कहता है, कि मैं मेरा मुझको की सीमा होती है, आत्म मुगदता की सीमा होती है, वेक्ति केंदृत विमर्ष की सीमा होती है, लोग तंतर में सामुहिक्ता बहाल होनी चाहिए और हमारे लिए ये संदेश है कि आपने जो कुछ किया शायद इनफ नहीं था अगर हम किताब संभीधान की हाथ में ले रहे हैं तो इसके पन्ना धर पन्ना सफा धर सफा, हरफ धर हरफ हमको जीना पड़ेगा लोगों को भरोसा देना पड़ेगा लेकिन हाँ इस मेंडेट की कुछ खुबसूरा चीजे बता रहा हूँ लोग तंत्र में सामुहिक्ता बहालूई मैंने बीते दस वरस से कान तरस गए थे NDA सुनने को बीते एक महिना में इतनी बार NDA दिल को बहुत सुकुन हुआ यकिन मानिये विपक्ष में शत्रू नहीं है लेकिन व्यक्ति केंद्रित विमर्ज से ये मेंडेट आपको भी बाहर ले आया वो बहुत आवश्यक्त दूसरी चीज़ कहूंगा हलके लाइटर टोन में अचानक मुझे लग रहा है कि हमारे प्रिये रक्षामंत्री जी की जबरदस्त वापसी हुई है हर मोर्चे पे वो हैं इससे बात करनी है तो रक्षामंत्री जी इससे बात करनी है तो रक्षामंत्री जी ये सुखद संकेत है ये सुखन संकेत है इस लोग टंतर के लिए अब अब मारणिय वाइस चेर्मेंट साहब मेरा ये कहना है कि नीट को लेकर के बहुत बात ही भी नहीं बोलूँगा मैं अलहदा आदमी था जब NTA बन रहा था उस समय वेंकया नाइडू जी थे वहाँ मैंने जीरो आवर में तीन बार कहा कि इस देश को इस तरह की विवस्था परिशान करेगी ये बीमारी नहीं पालनी चाहिए वन नेशन वन फलाना वन नेशन वन टेपकाना वन नेशन वन चीलाना कहें को भी या कहीं ऐसी इस्तिति नहीं हो जाए कि One Nation One टेकेदार One Nation One Contractor पुरी तरह हुआ नहीं है संजय भाई होने की संभावना है अब अभी मैं इसलिए कह रहा हूँ कि लोग कहते हैं कि राजनी तो मत करो इस पर मैं पूछना चाहूं कि लोगों की पीड़ा परेशानी 25 तीसला की वाउं कि सपने तहस्नास हो जाएं आप विपक्स से क्या उमीद करते हैं आपकी औरकेस्ट्रा में शामिल होके कहें साहब तेरे सुबह की जाए साहब तेरे शाम की जाए ना विपक्स को अपना काम करने दीजे अगर आपने इमानदारी से का मुल्यांकन किया होता आपने क्लीन चिट पहले दिन ना दी होती हर बड़ी में आज ये नतीजे ना होते एक वर्धा विश्विद्याले है मैं आपके माध्यम से कहूं हमारे माननिय हेल्थ मिनिस्टर और लीडर अग दा हाउस है यहां सर वर्धा इन्वस्टी में बहुत बड़ा फर्जी वारा चल रहा है जाच करवाईएगा आप पावर्फुल लोग हैं हमारे पास पावर नहीं है हम आपस आग्रा कर सकते हैं यह आग्रा कर रहा हूं महत्मा गांधी के नाम पर वो विश्विद्याले हो रहा था और सरोकार ही रुगना वस्था में चले जाएंगे बीमार पढ़ जाएंगे तो फिर क्या बार फिर कौन सी राजनी फिर कौन सी समाज नहीं थी युवाओं की रोजगार पर मैं ज्यादा नहीं बोलना चाहता बहुत लोग बूले हैं बिहार से आ रहा हूं सर पूरे चुनाओ और बिहार में था बिहार में हमें भले सीट कमाई हो लेकिन बिहार के युवा से किसी भी जाती कहूँ पुछी नौकरी नौकरी मतलब के जस्वी हमने मैयार बदला वहाँ वहाँ चिंतन बदल दी धारा बदल दी अब आपकी मर्जी है कुछ भी कहिए आप लोग तो जज़ भी है मैं हाथ जोड़के विंती करता हूँ जितनी जितनी गालियां मुझको देनी है अपने भाषन में दे लीजिएगा खुब दीजे गाली आदी हो गए हम गाली सुनने के फिर सुन लेगे आप से गाली लेकिन कुछ बातें रखने दीजिए सा सा एन आ इओ एस डी ए लेडी का मसला है आप ही ने बनाया आप ही ने उसको डी लेजिटिमाईज कर दिया भटक रहे हैं हजारों बच्चे सिख्षा प्रेरक का वही हाल है तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि देश में बहुत बुरा हुआ चुनाओ के दौर में भैंस, मंगल, सूत्र, मुझरा टोटी तूर ले जाएगा बिजली काट देगा सर परिशान हुए हम लोग मैं चुनाओ देख रहा था मैं चुनाओ देख रहा था बैक रूम से कंप्लेंट कर रहा था एलेक्शन कमिशन को जिसको दाद दी गई है अभी बाशन में सर कंप्लेंट फास्ट फेज में किया परसों मेल आता है परसों डेई फो यस्टडे अपना नाम, पता, एसेम्बली नंबर मुबाइल नंबर भेजिए अब किस बात का भाईया अब किस बात का ये बिवस्थाएं है एलेक्शन कमिशन की क्रेडिबिलिटी पर एक सर्वे हुआ अठाइस परसेंट लोगों का सिर्व भरोसा है इस से ज़्यादा भरोसा तो पंचायट वेब सिरीज में फूलेरा के ग्राम प्रधान का है लोगों को ये सोचना चाहिए मैं सर मैथमेटिकल लेंथ अब टेनियर को देख करके उस पर मलहम लगाए जख्म कुरेदे नहीं जख्म पे नमक न चुरिके वो होता है नेहरू तो सिर्फ मैथमेटिकल लेंथ से अब सर आपको एक छोटी चीज बताओ जातिगत जनगन्ना की मांग की थी हमारे जदियों के साथी लोग भी थे अभी हैं मंत्री जी पनाम हमारे जदियों के साथी लोग भी थे नितिश जी तेजस्वी जी ने मिलकर सर्वेक्षन कराया सर्थ मैडम सॉरी मैडम कोट में आया कोट में कौन खड़े हुए यहां नाम लू सॉलिस सेटर जेनरल ने रोकने की कोशिश की किसके इशारे पे हो रहा है एक तरफ आप कहते हैं बंचितों का कोई नुकसान नहीं होने देंगे और दूसरी तरफ आप इस प्रकार की कोशिश हैं करते हैं आज बिहार की सबसे बड़ी मांग है कि सर्वेक्षन के बाद जो आरेक्षन का आधार बढ़ाया गया उसको नौमी अनुसूची में डालिए अभी पटना उचन्याले का एक दिर ने आया हम इंतजार करते रहे हैं सरकार से भी हर की सरकार से कि वो चैलेंज करें इसको नहीं तो रास्ट्वे जनता दल पिटिशन लेके जाएगा सुप्रीम कोट सर अब आप बोल दीजेगा अभी तक गई नहीं है मुझे भी जानकारी है सर बहुत फॉलो करता हूँ क्लोजली बहुत क्लोजली फॉलो करता हूँ सर अभी महमहिम ने मिजॉरिटी की बात की मैं उस पर सुरू में बोल चुका हूँ लेजिस्लेटिव मेजॉरिटी को हमेशा मॉरल मेजॉरिटी के साप एक्ष रखना होगा मॉरल मेजॉरिटी के साप एक्ष अगर आप मॉरल मेजॉरिटी से नहीं जलाते हैं तो legislative majority, जिस दिन साइकिल पे तीर सवार हुआ न, ये उड़ जाएगा, साइकिल चुनावचीन है टीडीपी का, और तीर हमारे रमनाथ भाई का, जन्ता दली उनाइटेड का, एनिवे, भाजपा का, देखे, कभी-कभी मेंडेट कितना खुबसूरत काम करता है, हम बचपने स चुनाथे, बीजेपी को मैं फालो कर रहा हूँ, सारी पार्टीज को करता हूँ, बीजेपी को भी कर रहा हूँ, बीजेपी का संकलप पत्र हुआ करता था, इस बार हुख त जिन से हम काम करता है, अपको बहुत बड़ा फाइदा है, विक्ति के समच्छ, कोई भी दल, शम की की सा मैं मैं प्रोटेक्ट मी आई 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 नीड यो प्रोटेक्शन मैं मैं चेर परसन मैं चेर परसन आप I I have I have 15 10 मिनिट्स आप वुड्यो के एटो सिट डाउं सा आप यह तरीका नहीं है सा लीडर आप दो हाउस ऐसे चलेगा आप बीच में मत भूलिए प्लीज कि मैं कभी किसी को टोका ठोकी नहीं करता हूं सच चुबने लगता है सार फिफ्ट मैं मैं फिफ्ट पैरा फिफ्ट पैरा दिखाना चाहता हूं प्रेसिडेंट के एड्रेस का फिफ्ट पैरा इसमें कहते हैं ग्रोथ स्टोरी अच्छा लगता है सुनके what kind of growth कैसी प्रगति कैसा विकास joblessness hopelessness facelessness और आप चाहते हैं कि उस economic prosperity की के पक्ष में हम ताली बजाए मैं मेरी ये किताब constitution सबसे पहले मैंने ही दिखाना शुरू किया था निर्मला जी नहीं है हमारी finance minister हर budget के बाद मैं article 39 पढ़ता था concentration of wealth कोई blueprint है कि आय की जो असमानता है इस देश को लील रही है ताली बजा रहे हैं पांच क्रोनी पुंजी पती तरक्की कर रहे हैं उसको देश की तरक्की मान रहे हैं कभी उस युवा से पूचिये वो देश की तरक्की को कैसे देख रहा है ऐसा जबाब देगा कि मुश्किल परेगा हैंडल करना मैम परसोला में बाबा साहब को सेलेक्टिवली कोट किया गया ये सेलेक्टिव कोट बड़ा परेशानी का चीज है कि आप किसी को सेमी कोलन के बाद कोट कर दें उसके पहले की बाद छोड़ दें ये इसको हम लोग की भाशा में academics में कहते हैं almost akin to pleasurism वो किया गया अब प्रधानमंत्री जी ने चुनाओ के वक्त कहा कि यह ही जाती है वो है गरीबी सुनने में शायराना लगता है खुबसूरत लगता है फिल्मी लगता है लेकिन ऐसा क्यों है कि जातीकत हिरार्की में नीचे जाते हैं तो गरीबी बारती है उपर जाते हैं तो गरीबी घरती जाती है अब मैं समझता हूँ कि यह NFS non-found suitable non-found suitable यह चिंता का विशह सबको अभी अनुप्रिया पठेल जी को चिठी लिखनी पड़ी है मैं बताओ यह एक मानसिक रोग है जो non-found suitable करता है विशह विद्यालेओं में इस मानसिक रोग से डील नहीं किया न तो हमारी कथनी और करनी में मीलों का फासला होगा कहागे अब पहले की कुछ सरकार unstable थी लेकिन अगर आप pro people legislation का legislation करें तो सबसे ज़्यादा खुबसूरत छण so called pro people legislation पर काम करना पड़ेगा to begin with अगनी वीर को सेना में भरती को पुरानी तरीके पलाईए ताकि हुआओं के साथ नियाए हो पाए so मैं वो मैं बोल चुका हूँ भरतिया नियाए सहीता कल से आज से लागू हो गई आज से लागू हो गई लेकिन हमें याद रखना चाहिए 150 सांसदों के निलमन के साथ ये पास हुआ है इसमें कोई चर्चा नहीं हुई कोई चर्चा नहीं हुई ये एक कदम है पुलिस स्टेट की और एक औरवेलियन स्टेट की और इससे मैं आगाह करता हूँ क्योंकि हमेशा हो नहीं होंगे जब यहाँ होंगे तो यही दंड प्रावधान लागू होंगे और सुनिए प्यरइ ट्विंटिस donc प्यरे ट्विंटिस ये स्टें सवामी कोशे कैसे इस दुनिया से गुजर गये क्यों आज भी हुमर खालिद मिरान हैदर खालिद सैफी जैसे जवान जो सरकार की आलोचना को देश की आलोचना बना दिया गया और मैं दो किताब अगर ये किताबें मेरे पास भी आती है मेरे पास आती है तो नडड़ा जी के काड़ियाले में भी पहुंचना चाहिए और ये चालेंजिंग कास्ट बाई अजाज असरफ ये दास्तान है ये दास्तान है डिमोक्रिसी हाउ इस बिंग मॉजल्ड एनिवे सुप मैम मैं ज़्यादा वक्त लेते हुए नहीं कहूंगा एमर्जनसी पे बात हुई मैं एमर्जनसी पे बात हुई मैं वाइस चेयर परसन एमर्जनसी पे बात हुई सच मुछ बहुत बुरा अध्याय था तेकिन मुझको लगता है कि हिंदिना जी के एडवाईजर बहुत स्मार्ट नहीं थे आज की तरह के होते न तो कहते हैं 352 की जरुरत भी नहीं है इसे ही बना देंगा यह हालाद यह फर्क है और अखरी में कहूंगा कि यह जो चुनावी बिमर्ष है इसकी वज़ा से जहर बहुत है समाज में लिंचिंग चल रही है लिंचिंग मैं कितने वीजुल्स बताऊं आज से तीन दसक पुर्व मुझे स्मरण है राहीम असूम रजा ने एक छोटी कविता लिखी थी मैं यही कहके खतम करूंगा उन्होंने एक कविता लिखी थी पुआधा गाओं के लेखत थे कई लोग उनको महाभारत के लेखत के रुप में जानते हैं उन्होंने एक और उनके लिए गंगोली और गंगा उनकी माती यह था एक भारतिय मुसल्मान का चित्रण उन्होंने लिखा था मेरा नाम मुसल्मानों जैसा है मुझको कतल करू और मेरे घर में हग लगा दो मेरे उस कम्रे को लूटो जिसमें बायाने जाग रही हैं मेरी और जिसमें मैं तुलसी की रामाइन से सरगोशी करके काली दास के मेकदूत से कहता हूँ मेरा भी एक संदेश है अब आईए दूसरा ये सारे तीन दसक पुर्व लिखी गई अभी और यहीं मैं खत्म करूंगा ये पूरे देश का चित्रन है ये हम सब के लिए आएना है वरना मारे जाओगे रगवीर साहय को याद करते हुए एक युवा कमी अधनान नाम के लिखा है मत भूलो कि तुम मुसल्मान हो बस तीस सकेन और लूँगा मत भूलो कि तुम मुसल्मान हो बस लोगों कुछ हलावा देते रहो कि तुम मुसल्मान नहीं हो वरना मारे जाओगे राह चलते खयाल रखो कि कहीं तुम्हारी कमीज से मुसल्मान होने की बू तो नहीं आ रही खयाल रखो किसी से बहस करते हुए कुछ बोलते हुए कुछ करते हुए यहां तक की हसते और रोते हुए भी कि कहीं तुम मुसल्मान तो नहीं लग रहे हो वरना मारे जाओगे ये बात हमेशा याद रखो कि तुम एक मुसल्मान हो और तुम मरो के नहीं एक दिन मारे जाओगे बिवेक हींता तर्क हींता के समाज को धुस्त करिये आईए हिंदुस्तान बनाएं वो हिंदुस्तान जहां कोई फरक ना हो गले लग सकें ये नहीं कि चुनावी मंग से कुछ जमीन पे कुछ जाए हिंग मैम जाए हिंग